हेलो स्टूडेंट्स, आज से आपकी spoken english की क्लासेस स्टार्ट होने जा रही है, क्योंकि आपके पास अच्छा खासा टाइम है अपनी english को, spoken english को और भी ज़्यादा बेटर करने के लिए। तो आज के वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बेसिक सी टॉपिक से स्टार्ट करूंगी, spoken english की तरफ लेकर चलूँगी। तो वो टॉपिक आपको स्क्रीन पर शो हो ही रहा है। कौन सा टॉपिक है स्टूडेंट्स? वो टॉपिक है self introduction. तो मैं आज आपको self introduction बताऊंगी, ठीक है। खुद को इंट्रोड्यूस करना है आप सभी ने। तो खुद को इंट्रोड्यूस जब हमें करना होता है तो सबसे पहला क्वेश्चन जो कोई भी हमसे पूछता है, व्हाट इज़ योर नेम। क्या पूछता है स्टूडेंट्स हमसे? व्हाट इज़ योर नेम। तो हम क्या जवाब देते हैं? My name is dash dash dash, जो भी आपका नाम है। तो जैसे मैं मान लेती हूँ कि आपका नाम राम शर्मा है, ठीक है, तो मैं क्या बताऊँगी कि मेरा नाम क्या है? My name is Ram Sharma. तो देखिए students, my name is Ram Sharma हो गया। अब इससे भी ज़्यादा बेटर तरीके से मैं कैसे बोल सकती हूँ, क्योंकि spoken english भी कोई भी लैंग्वेज है, चाहे english हुई, चाहे स्पोकन में हम english को यूज़ कर रहे हैं, उसमें एक ट्रांसमो, अ, ट्रांसमिशन फेज़ आ जाता है जिसमें हमें क्या करना होता है, धीरे-धीरे कुछ चेंजेस लाने ही पड़ते हैं। तो उन्हीं चेंजेस की मैं आपसे बात कर रही हूँ, ठीक है। तो हम और क्या बोल सकते हैं कि अगर कोई पर्सन हमसे हमारे नेम के बारे में, हमारे इंट्रोडक्शन के बारे में पूछ रहे हैं, तो हम क्या बोलेंगे? My name is Ram Sharma, ठीक है। और एक बेटर लाइन मैं आपको आज बता देती हूँ जो आप हमेशा याद रखेंगे, you can call me Ram. पहले अगर मुझसे किसी ने पूछ लिया खुद को इंट्रोड्यूस करना, तो मैं क्या बोलूँगी? My name is Ram Sharma, you can call me Ram, ठीक है। तो जब हम you can call me Ram लगा रहे हैं तो इसमें हमें शर्मा लगाने की, सरनेम लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें मैं अपना निक नेम, ठीक है, फर्स्ट नेम ही यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। तो थोड़ा बेटर लगा हमें ये। और हम इसमें क्या यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब मैंने बोल दिया my name is Ram Sharma, you can call me Ram. अगर आपको you can call me Ram नहीं बोलना तो आप इस लाइन को भी यूज़ कर सकते हैं, एवरी वन कॉल मी राम। क्या बोल सकते हैं? एवरी वन कॉल्स मी राम। तो काफ़ी बेटर लगा जो हमने अभी बोला। उसके बाद क्या है कि सेकंड क्वेश्चन हमसे जो self introduction से रिलेटेड पूछा जाता है वो है व्हाट इज़ योर एज। कोई भी पर्सन हमसे हमारी एज के बारे में पूछेगा तो हम क्या जवाब देंगे? नॉर्मली हम जवाब देते हैं I am twenty five year old. जो भी हमारी एज है, I am twenty five year old हम सिंपली बोल देते हैं, ठीक है। बट हमें बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेसिव दिखाना है, दूसरा पर्सन जो हमारे बारे में पूछ रहा है उसे अच्छा लगना चाहिए कि हमने उसे कोई जवाब दिया है। तो इस लाइन की जगह हम क्या यूज़ कर सकते हैं, I am in my early twenties. इससे क्या होगा स्टूडेंट्स, एक तो लाइन बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव लग रही है, ऊपर से आप उसे एग्जैक्ट एज अपनी नहीं बता रहे हैं, ठीक है। मैं कब अर्ली ट्वेंटीज़ यूज़ करूँगी, जब मैं ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी टू की एज के बीच की बात कर रही होंगी। अगर मैं बता रही हूँ कि मेरी age twenty eight, twenty nine, thirty, twenty seven है, तो मैं क्या बोलूँगी, I am in my I am in my late twenties. बस आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। तो क्या बताया मैंने आपको कि अगर मैं ट्वेंटी फाइव ईयर ओल्ड हूँ तो मैं अपनी क्या बता रही हूँ अपनी एज को, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू हूँ तो मैं बता रही हूँ I am in my early twenties. तो काफ़ी इम्प्रेसिव लगा एज के बारे में ही सुनकर। अभी तक हमने क्या प्रैक्टिस किया, दो मिनट में हम क्या कर लेते हैं, उसे रिपीट कर लेते हैं। तो मेरे साथ रिपीट कीजिए। My name is Ram Sharma, you can call me Ram, I am in my early twenties. तो कितना अच्छा लगा इंट्रोडक्शन स्टूडेंट्स, ठीक है। तो मूव करते हैं हम हमारे इंट्रोडक्शन के थर्ड क्वेश्चन पर। तो देन जो हमारा थर्ड क्वेश्चन आता है students, where are you from. कोई भी पर्सन हमसे क्या पूछता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि आप कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो हम सीधा डायरेक्ट जवाब दे देते हैं I am from Delhi. क्या बोल देते हैं, I am from Delhi. हाँ, मैं ये गलत नहीं बोल रही हूँ कि ये गलत है I am from Delhi, but हम इससे बेटर यूज़ कर सकते हैं। क्या, I hail from Delhi. Hail का मतलब भी बिलोंग करना ही होता है। अगर हमें हेल लर्न नहीं रहता तो हेल की जगह हम बोल सकते हैं आई बिलोंग टू दिल्ली। क्या बोल सकते हैं, आई बिलोंग टू दिल्ली। तो आई होप आपको नेक्स्ट लाइन भी लर्न हो गई होगी। मूव करते हैं हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है व्हाट आर योर हॉबीज़. तो नेक्स्ट पर क्वेश्चन जो हमसे पर्सन पूछता है कि आपको किन चीज़ों का शौक़ है, क्या आपकी हॉबीज़ हैं, तो मैं डायरेक्ट बोल देते हैं हमें क्या पसंद है, my hobbies are cricket, music. तो ऐसे नहीं बोलना है स्टूडेंट, अब से हमें हॉबीज़ बताते हुए थ्री वर्ड्स का यूज़ करना है। या तो हम यूज़ कर सकते हैं लाइक वर्ड का, या हम यूज़ कर सकते हैं इंजॉय वर्ड का, या फिर लव का। जैसे मुझे क्रिकेट खेलना पसंद है, मेरी हॉबी क्रिकेट है, तो मैं क्या बोलूँ, I love cricket, I love badminton, I enjoy to play cricket. तो इस टाइप से मुझे आज से अपनी हॉबीज़ को इंट्रोड्यूस करना है। आई होप आपको ये समझ आया होगा। एक और आप इसकी जगह इंप्रेसिव लाइन यूज़ कर सकते हैं, तो वो क्या यूज़ कर सकते हैं, I have passion for reading books. ठीक है, तो इस टाइप की जो लाइन्स है आप यूज़ कर सकते हैं। अब जल्दी से प्रैक्टिस कर लेते हैं जितने क्वेश्चन हमने किए हैं। रिपीट कीजिए मेरे साथ अपना self introduction.
My name is Ram Sharma, you can call me Ram. I am in my early twenties, I belongs from Delhi. ठीक है स्टूडेंट्स, कंप्लीट हो गया। लास्ट लाइन बोल सकते हैं आई लव क्रिकेट। तो इस टाइप से हमने हमारा self introduction कवर किया। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर कोई हम पर्सन हमसे पूछता है तो वो क्या है कि आप जीने के लिए क्या करते हो, यानी कि what do you do for your living, जीने के लिए या फिर अभी आप क्या कर रहे हो। तो मैं क्या बोलूँगी, I am a teacher. ठीक है, या फिर इस जगह इस लाइन को और भी ज़्यादा इम्प्रेसिव दिखाने के लिए मैं बोल सकती हूँ I work as a teacher. क्या बोल सकती हूँ, I work as a teacher. तो इस टाइप से हम काफ़ी इम्प्रेसिव लाइंस का यूज़ कर सकते हैं। तो आज के self introduction की जो लास्ट हमारे पास क्वेश्चन बचता है वो है how many family members do you have. अगर कोई पर्सन हमसे फैमिली मेम्बर्स पूछता है तो हम क्या बोलते हैं, there are four members in my family. या फिर हम हमारे भाई बहन, भाई बहन के लिए जो EnglishSpoken में वर्ड यूज़ किया जाता है वो होता है सिबलिंग। अगर मेरे एक ब्रदर है तो मैं क्या बोलूँगी, I have one sibling. Two brother sister है तो आई हैव टू सिबलिंग्स। ठीक है, तो इस टाइप से मैं अपना self introduction दे सकती हूँ बहुत ही आसानी से। चलिए स्टूडेंट्स, लास्ट बार हम हमारा self introduction करते हैं जल्दी से, मेरे साथ रिपीट कीजिए। My name is Ram Sharma, you can call me Ram. I am in my early twenties, I belong from Delhi. I have passion for reading books. I also enjoy to listen music. There are four members in my family and I have two siblings. तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपका self introduction कंप्लीट हो गया। तो इसी टाइप से आपको भी आज self introduction अपने पेरेंट्स को बोलकर दिखाना है और अपनी स्पोकन की प्रैक्टिस आज से ही मेरे साथ स्टार्ट करनी है। तो नेक्स्ट डे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you and have a nice day students.